नमस्कार दोस्तों, वोई शॉप जेस्लमेर में आपका स्वाइट है दोस्तों तो मैं आज आपको लेकर कर आया हूँ एक निर्जन दो defend तो मैं आज आपको दर्शन करवाँगा शंचय माठ का मन्दर के इसे इसका मूल स्थान कहते हैं कि जोद पुरके बास बड़ा मंदर है यह बहुत बड़ा मंदर है लेकिन दिरी जिनुदार हो जैसे जैसे लोगों के पास साधन संपन हो रहे हैं, आर्थिक इस्तती ठीक हो रही है, तो वह अपना कहते हैं कि जो अपने धार्मी किस्थल है, अपनी जो कुल माता हैं, कुल देविया हैं, वह इस्थान को चेतन कर रहे हैं, तो दोस्तों, मैं लेके चलता हूँ आपको संच जेमा तकी मंदर किसारो जाल, किता नेकी शाल, कि मैं जावाँ puisque किन अवल देख फिरासेश क के तो सूस्तेमore ड कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर दो वाल झाल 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 मैं अरिष छंगानी हूँ मैं यहां कन्योई राज क्यों चमाधिक विद्याले में हंदीपत पर व्याख्याता हूँ और मेरी यह संचया माता कुल देवी का मंदिर है तो हर नवरातरा और नवरातरा के अलावा भी मेरी यहां भाई की भी एक छोटी मूर्ती लगी हुए तो म है यहां हर हफते में एक-दो दिन आता रहता हूं कई वार नाइट होल्ड भी करता हूं और अभी नवरातरा में तो वैसे पूरा नौ दिन यहीं रहते हैं और पूजा करते हैं यह जो मंदिर है संचया माता यह हमारी भी और कुछ मैसरी और कुछ राजभुतों की और समय के मन्दिती है जब लोदरवाज येसनलमीर की राजदा नहीं थी तो ये मंदिर भी उसी केटेगरी का था और इसमें जो है बड़े उस समय ये मंदिर बहुत विशाल अपने आयमें इस एरिय में बहुत विशाल मंदिर में इस रेणी में सुमार होता था और जाता है कि अ लाओदिन खिल जी के आकरण मंद के समय ही इस मंदिर की मूर्तिया और इस मंदिर को द्वस्त किया गया था कि थेना पुराना है ये कब का हो सकता कुछ आइडिया हैस्जी अपने के लिए पना जिए पनला के समकालीन माना जाता है जब लोदरवा जेसलमेर की राजदानी थी और जब वो यादव अंची यहां आये थे तो अपने लोदरवा पहले उना राजदानी बनाया था तो उसी के समकालिन है और चुकि यह बात भी एफेक्ट है कि जैनिजम जब है जब जैनिजम में के मंदर बने उसी कालकाई बना ह जूगी मैं एक क्वेश्चन आपसे चाहूगा जो यहां कह सकते हैं कि यह थंबलिया लगी वी है तो यहां मतलब किसकी लगी वी है कौन सी जैसे यह जो यहां लगी है तो यह कुछ है उसे शेंसे हैं जो इस मंदिर के इसला लेक है काफी इसमें अंदर जमीन के अंदर भी दब चुक है अभी जैसा वहां जो हमारी एक जिसमें की प्राचीन परंपरा रही के घोड़े पे सवार जो मूर्ती होती है वो कुछ खंडित है जो यहां सिला लगी विए तो यह किसी व्यक्ति विसेश की है यह उसी समय कहीं कहीं हमारे यहां लोकल देवता में बहुमिये को बहुत पूजन किया जाता है तो ज्यादा तर जो बहुमिये किसी के पित्र में होते हैं किसी के वंस में होते हैं तो ज्यादा तर उनकी जो मूर्ती बनाई जाती है गोड़े पे ही बनाई जाती है कि यह देवी के मंदिर है और प्लस कुल देवता उनको पूझनी किया जाता है इसमें आपको मेरी छाल से E0 आपने देखा होगा तो उस पूराने मंदिर मूर्तियों में एक भहराव की भी मुरती है तो यह बात फैक्ट है कि हम माने चाहिए माने जहां हमारी कुल देवी होती है कुल देवता के रूप में बहरोविद्यमान होगा वो मंदिर के आसपास कहीं बाहर विराजमान होते हैं तो अब कई लोगों को तो यह हो चुका है अपने समाज में अपने इंदु धर्म में अपना वो मूल जब इस्थान छोड़ चुके हैं तो अपनी कुल देवी और कुल देवता को बूल चुके हैं और जब कुल देवी और कुल देवता को उनका ग्यात भी नहीं है कि उनके कुल देवी और कुल देवता का है कई लोग जब इनको मालूम चलता है और जब वो अपना दर्सन करने यहां आते अपनी कुल देवी या जहां भी वो अपनी कुल देवी देता है तो उनके कई काम सफल होते देखें यह मेरा खुद का व्यक्ति विशेश मेरा अनुभव भी है मैंने दिन भी किया है और मैंने कि आपका यहां पर जो कंडर हमने देखे और यह मंदिर और लुद्रुआ कि एसा लगता काफी समय पहले यहां बहुत सम्वरद साली एक प्रम वो कोई सब्लिता रही होगी यह निश्चित रूप से बहुत बड़ी सम्वरद साली सब्लिता रही है और जशलमे मेर का अपन जो कि आक्रमण वे मेकाले शिक्सापदती मेकाले ने अपने कई इत्यास को द्भस्त कर दिया है तो जेशल मेर का भी इत्यास काफी नंग से उस समय द्भस्त किया गया ये बाद निश्छित तो अभी हमने बात की जंगानी जीसे इन्होंने इस संचाय माता के मंदर के बारे में बताई हैं तो दोस्तों यह था संचाय माता अब्दिर करने बादे करने बात की जादे एंगे लिए जादे जादे लिए आपते लिए करिया जादे लू़िए अला हो अजी ! हुआत की प्राधी जी secondo ? नवरत्र हमीं सेटी जहिर गोत्यु आकार high नवरत्र नाहीं आपक एलोग के खिले है अचािवेश्क रिगण है नवरत्र हम शारे है लूखक्त आपके रेड़े म स्फच नवरट्र sı दिए इस बीज़े बना नहीं पर आपको इस भी आपके हैं रिजने को आपके लिए अफिस भी आपकोई के आपके साथ और अपंड़ी आप संसना हुआ झारी है कि मेरेभार देट capabilities है जाओ जिरस चाझा..σादिक रदोसू मैटपर फिई उड़ स्था उड़ा ए चाहने बाओ भाँ नहीं उड़ा और पादे लिए doing that आप सस्था कि अप्राइबने के रहा है झाल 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 यहां बारिस का वेग भी है पानी भी आता है उसे में एक सामने ही ठीक जो आप देख रहे हैं यहां लद्रुवा है यहां की राजदाने किसी शमय में बहुत बड़ा झाल झाल झाल